Hey guys, welcome back to the channel. Channel पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, Super ideas पर हम आप लोगों के लिए हर एक अपडेट लाने की कोशिश करते हैं, चाहे वो किसी एग्जाम से रिलेटेड हो, चाहे कोई लेटेस्ट न्यूज हो या फिर किसी भी तरीके की कोई गवर्नमेंट बेनिफिट। तो अगर अभी तक आप लोगों ने Super ideas को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जैसे ही कोई नई वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देख लेते हैं कि क्या खबर है आज के लिए। तो आपका FASTag कहीं नकली तो नहीं, ये सुन के आपको अजीब लग सकता है, लेकिन ये सच है कि कहीं आपका FASTag फेक तो नहीं। तो आज की इस वीडियो में देखेंगे कि कैसे आप पता कर सकते हैं कि आपका FASTag फेक है या नहीं। तो सरकार सिस्टम को दुरुस्त करने के लिए जैसे ही कोई नियम बनाती है, वैसे ही घपलेबाजी करने वाले तो फायदा उठाने के लिए तुरंत खड़े हो जाते हैं। नेशनल हाईवे अथॉरिटी ने FASTag को लेकर लोगों को आगाह किया है। केंद्र सरकार ने 15 फरवरी की आधी रात से ही FASTag पूरे देश में अनिवार्य कर दिया और नियम के मुताबिक बिना FASTag वाली लाइन में आप बिना FASTag के गुजर नहीं सकते हैं। पहले टोल प्लाजा पर एक लाइन कैश काउंटर की होती थी, जिसे आधी रात को ही खत्म कर दिया गया और पूरा मतलब ये हुआ कि बिना FASTag के आपका सफर बहुत महंगा और दिक्कत भरा होने वाला है। तो जालसाजों से आपको बचना है। नकली FASTag मार्केट में आ चुके हैं। FASTag को लेकर NHAI ने लोगों को चेतावनी देते हुए कहा कि कुछ जालसाज ऑनलाइन नकली FASTag बेच रहे हैं, जो दिखने में बिल्कुल NHAI या IHMCL के FASTag जैसे लगते हैं। ये नकली FASTag टोल प्लाजा पर काम नहीं करेंगे, इससे आप टोल प्लाजा पार नहीं कर सकते हैं। तो ध्यान दें कि आपका FASTag असली हो और आप सही जगह से उसको खरीदें। कहां से आप खरीद सकते हैं? असली FASTag खरीदने के लिए आप ऑफिशियल वेबसाइट www.ihmcl.co.in या फिर my FASTag app का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा यूजर्स लिस्टेड बैंकों द्वारा ऑथराइज POS यानी कि पॉइंट ऑफ सेल एजेंट से भी FASTag को खरीद सकते हैं। काफी सारे बैंक हैं जो अपनी वेबसाइट पर नॉलेज दे रहे हैं, वहां से आप खरीद सकते हैं। इन सभी बैंकों की जानकारी IHMCL की वेबसाइट पर भी दी गई है। अगर आपको नकली FASTag का पता चलता है तो अथॉरिटी ने लोगों को आगाह किया है कि ऐसे जालसाजों से आपको बचना है, FASTag ऑर्डर करने से बचें और ऐसी किसी गतिविधि की अगर आपको जानकारी मिलती है तो आप NHAI के हेल्पलाइन नंबर 1033 पर कॉल कर सकते हैं या फिर आप मेल कर सकते हैं mcl.com पर। FASTag लेने के बहुत सारे तरीके हैं। पूरे देश में करीबन 23 ऐसे बैंक और 30,000 से ज्यादा POS machine के जरिए FASTag खरीदा जा सकता है। यह काम आप चाहें तो ऑनलाइन भी कर सकते हैं या फिर किसी भी आधिकारिक बैंक की वेबसाइट पर विजिट करें और FASTag संबंधी एप्लीकेशन फॉर्म में मांगी गई जानकारी दें। इसके बाद पेमेंट करना है और बैंक आपके पते पर इसे भेज देगा। इसके लिए आपको कुछ दस्तावेज देने हैं और जैसे रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट और KYC के लिए Aadhaar card, PAN card, car, jeep, van और टाटा एस के लिए FASTag की कीमत 400 रुपये है, जिसमें सिक्योरिटी डिपॉजिट होता है आपका 200 रुपये और FASTag जारी करने की फीस होती है आपकी 100 रुपये। अलग अलग बैंक अलग अलग सिक्योरिटी और अलग अलग कीमत ले सकते हैं। तो बैंकों से खरीदने के लिए FASTag काफी सारे बैंक हैं, कुछ मैंने यहाँ पर लिस्टेड किए हैं विद कस्टमर केयर नंबर, तो आप इन बैंकों से भी खरीद सकते हैं। paytm भी उपलब्ध करवाता है, आप paytm से भी खरीद सकते हैं या फिर आप खुद my FASTag की ऐप की पर जाकर खरीद सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में था इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। FASTag को रिचार्ज कैसे करना है वो वीडियो भी हमने चैनल पर अपलोड की है, तो वो भी आप वीडियो देख सकते हैं। और अगर अभी तक भी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो किस बात का वेट है दोस्तों, फ्री ऑफ कॉस्ट है, प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जैसे ही कोई वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। तो thank you so much, bye bye, take.